Hello students, welcome back to PrepON. Let us cover the editorial page of the Hindu for November 10. आज देखते हैं, आज दो कॉलम और दो एडिटोरियल्स हैं। पहला है to work upon the age of consent, POCSO act को एक्ट को लेकर, जिसमें बहुत सारे जो यंगस्टर्स हैं उनको जेल दे दी जाती है on the ground of rape. तो यहाँ पर एडिटोरियल में बोला गया है कि जो एज ऑफ कंसेंट है उसको रिकंसिडरेशन में लिया जा सकता है। पहला कॉलम है वो ईडब्ल्यूएस जजमेंट के बारे में है। It is by Shashi Tharoor. Since Shashi Tharoor had been the contender for the position of President of Congress, anything related to him can become a question in this way or that way. किसी और तरीके से बन सकता है। फॉर एग्जाम्पल, इस कॉलम में ये लिखा गया है that he has authored 24 books and latest one is the Ambedkar A Life. This way certain books become very very important. So this is one of the way of framing the questions. Uh, this article is upon the EWS category judgment and author, the columnist, cites a particular judgment of 2015 on Jat reservation और जो सुप्रीम कोर्ट ने उस जजमेंट में बातें रखी थी उसके बारे में है, वो देखेंगे। दूसरा वाला एडिटोरियल और दूसरा वाला कॉलम ये सेंटर स्टेट रिलेशंस को लेकर बताया गया है। एक तो बहुत जो पॉपुलर इशू चल रही है गवर्नर्स और स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच में प्रॉब्लम्स हैं, ये तमिलनाडु के संदर्भ में है, और दूसरा पुलिसिंग के संदर्भ में है जहाँ पर सेंटर स्टेट के बीच में खींचातानी चलती रहती है। It was written by R K R K Raghavan, a former head of CBI. तो ये दोनों फेडरल इश्यूज को लेकर हैं और पहला वाला ईडब्ल्यूएस और ये लॉ कमीशन को रिकमेंडेशन है कि एज ऑफ कंसेंट को सजेशन है कि उस पर रिकंसिडरेशन किया जाए। तो चलिए इसको देख लेते हैं। सबसे पहले पहला editorial, author says there should be considering consent, the law must stay in tune with the times and consider ground realities. कानून, पुराने कानूनों को सरकार पार्लियामेंट चेंज करती जा रही है, इसलिए जो हमारे कानून हैं वो बदलते हुए हालातों को एड्रेस करते रहें। ये पंचलाइन है, मेन जिस्ट है इस पर्टिकुलर एडिटोरियल का। इसमें यह बोला गया है कि it was this proviso that Dharwad bench of High Court of Karnataka invoked as it urged the Law Commission of India. Karnataka High Court ने लॉ कमीशन को अर्ज किया है to have rethink of the criteria for age of consent taking into consideration the ground realities. बदलते हालात हैं, उनको ध्यान में रखते हुए रखते हुए एज ऑफ कंसेंट को रिकंसिडर किया जाए, ऐसा लॉ कमीशन को अर्ज किया है कर्नाटक हाई कोर्ट ने। यह बोला गया है कि यूजुअली देखा गया है, बहुत सारे केसेस में देखा गया है, जो इस एडिटोरियल का जिस्ट है वो बता रहा हूं आपको। ये देखा गया है कि जो 16 से 18 साल की एज होती है वहां पर बहुत सारे इलोपमेंट होते हैं, लड़के लड़कियां आपस में रोमांटिक रिलेशनशिप में आ जाते हैं और जब उसमें सेक्स इन्वॉल्व हो जाता है तो the boy is held responsible for the on the charge of rape, rape के चार्ज पे उसको रिस्पॉन्सिबल रखा जाता है और पॉक्सो एक्ट में उसको बहुत मिजरेबल फ्यूचर उसका हो जाता है। सिमिलरली जो लड़की होती है उसे इंस्टीट्यूशनल केयर में भेज दिया जाता है, she also suffers a lot. तो बेसिकली यंगस्टर्स की लाइफ बिल्कुल रुइन हो जाती है। तो यहाँ पर एडिटोरियल में यह सजेस्ट किया गया है कि लॉ कमीशन ये देखे कि वो जो पर्टिकुलर एज ग्रुप है 16 से 18 वाला, उसमें क्या एज ऑफ कंसेंट 16 की जा सकती है, और लड़की के हिसाब से भी उसको देखना चाहिए, सिर्फ बॉय के हिसाब से नहीं। इसको रिकंसिडर करना चाहिए कि ये जो पर्टिकुलर एज है उसके बारे में है। तो एज ऑफ कंसेंट यहाँ पर लॉ कमीशन को बोला गया है कि इसको आप रिकंसिडर कीजिए और कानून को बदलते समय के साथ चेंज होना चाहिए। The High Court judges also asked if it could be presumed that minors have knowledge of the applicable law. It may be remembered that Justice J.S. Verma Committee on Amendments to Criminal Law also recommended that the age of consent be reduced to 16 and necessary amendments be made in the POCSO Act. ये जो चाइल्ड सेक्सुअल जो एक्सप्लॉयटेशन के अगेंस्ट कानून है 2012 में पास हुआ था, इसमें चेंज होना चाहिए। यहाँ जो छोटे-छोटे पॉइंट है, जस्टिस वर्मा कमेटी है या कर्नाटक, कर्नाटक हाई कोर्ट ने लॉ कमीशन को बोला, ये छोटे-छोटे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और एज ऑफ कंसेंट को 16 पे ले आना, ले जाना चाहिए, क्योंकि ये सोसाइटी की ग्राउंड रियलिटी है कि यही वो एज ग्रुप है जहां पर ऐसी चीजें ज्यादा देखने को और मिल रही हैं। और क्रिमिनल बहुत कड़ा कानून होता है, पॉक्सो एक्ट बहुत कड़ा कानून होता है, इसमें आते ही उस लड़के की जिंदगी रुइन हो जाती है। तो इन सोशल रियलिटीज को देखते हुए कानून भी समय से चेंज होने चाहिए। The whole gist of this editorial is to look into the age of consent. अब यहाँ ये एज ऑफ कंसेंट की बात है तो हमारी फ्रीडम स्ट्रगल के समय में चले जाएं, वहां भी एज ऑफ कंसेंट को लेके बहुत सारे छोटे-छोटे केसेस हुए थे, बहुत सारे रिफॉर्म्स हुए थे, उनको भी ऐसे कनेक्ट कर दिया जाता है एग्जाम में, चाहे वो शारदा एक्ट हो 1929 का या age of consent bill Tilak ने जिसको अपोज किया था 1891 में या 1870s में जो बिल आया था, वो ये चीजें देखी जा सकती हैं। या हम मेडिवल एज में चले जाएं वहां देखा जा सकता है। तो कहीं ना कहीं कोरिलेशन एग्जाम में इन चीजों का हो जाता है कि एज ऑफ कंसेंट को ध्यान में रखा जाए, which is a social reality. Column, जो पहला कॉलम है वो ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन के बारे में है। इसमें यह बोला गया है कि एक व्यू पॉइंट यह है कि ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन को ओके करके जो कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन सिस्टम है उसको बाय बाय कहा जा सकता है। एक नया व्यू पॉइंट डेवलप हो रहा है जहां पर कोई क्लास और कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन नहीं है बट कंडीशन बेस्ड है। दूसरे कहते हैं कि ये परपीचुअल रहेगा, ये खत्म होने वाला नहीं है। तो यहां पर ऑथर ने 2015 का एक सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट लिया है जो जाट रिजर्वेशन के बारे में आया था, जिसमें जाटों को सेंट्रल जो लिस्ट थी उसमें रिजर्वेशन की बात कह दी गई थी, उसको जजमेंट, इस पर्टिकुलर जजमेंट में जो जजेस हैं उन्होंने बोला था कि क्राइटेरियन चेंज होने चाहिए, जो हिस्टोरिकल रॉन्ग्स हैं उनको राइट करने के लिए कास्ट बेसिस पे जो रिजर्वेशन व्यवस्था चल रही है उसे रीथिंक करना चाहिए, और कब तक ये जो हिस्टोरिकल रॉन्ग्स का बेसिस ही चलता रहेगा, इसको रीथिंक करना चाहिए। और यहाँ पर ये बोला है कि ये दो बातें बोली गई हैं, ये जो कम्युनिटीज का कहना, उनका सेल्फ परसेप्शन है कि हम बैकवर्ड रहे हैं, हमारे, हमको बेनिफिट्स नहीं मिल पाए हैं, हम हिस्टोरिकली अनफॉर्चुनेट रहे हैं, ये बंद होना चाहिए और उस बेस पे अपने आप को बैकवर्ड दिखाना, सेल्फ परसेप्शन को करेक्ट करना चाहिए। इसलिए नए क्राइटेरियन डेवलप करने चाहिए और जो क्लास और कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन सिस्टम है इसको रीथिंक करना बहुत जरूरी है। इस जजमेंट में कहा गया था, जो जिसमें टू जजेस बेंच ने जजमेंट दिया था, उसमें कहा गया था new yardsticks should be found out, new basis should be found out. और एग्जाम्पल दे देते हैं, एग्जाम्पल दे देते हैं ट्रांसजेंडर कम्युनिटी का। ये ऑल टुगेदर न्यू ग्राउंड है कि ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को माना गया है कि they are definitely this, they are, they are suffering from the real kind of backwardness, इस बेसिस पे उनको दिया जाए तो ठीक है। इसलिए वो जो कास्ट क्लास बेस्ड है, जो काफी ऑब्सोलीट ग्राउंड हो चुका है और वो वैलिड ग्राउंड नहीं है, ताकि जो रियल बेनिफिट रिजर्वेशन का है वो पोटेंशियल बेनिफिशरीज को पहुँचना चाहिए, इस पे है। तो यहाँ बात ये की जा रही है फाइनली इस आर्टिकल में कि एक नई, दोनों जजेस ने ये बोला, एक नई मैट्रिक्स बनानी चाहिए to justify reservations. One could imagine a list of differently weighted categories, right, ranging from income, एक मैट्रिक्स बना लें, उनको एक पर्टिकुलर वेट असाइन कर दें, उसके बेस पे आधार तय करें फैमिली सिचुएशन क्या है, डिसेबिलिटी क्या रही, एजुकेशन लेवल क्या है, etcetera, in addition to a birth in a particular caste. Caste alone should not be the basis of providing reservation. उसके साथ साथ और फैक्टर्स भी फैक्टर इन होने चाहिए, तब जाके बेसिस निकालने। अगर ऐसा करेंगे तो सही मायनों में जो कॉन्स्टिट्यूशन का उद्देश्य है वो फुलफिल हो पाएगा। सिर्फ कास्ट और क्लास के बेस पर नहीं हो सकता। उस जजमेंट की याद दिलाई है कॉलमिस्ट ने कि new yardstick should be developed to provide the reservation. ये उसके बारे में है। अगले हम एडिटोरियल पे आ जाए तो ये बेसिकली तमिलनाडु के कुछ एमपीज, जो तमिलनाडु में सेकुलर अलायंस है पार्टियों का, उनके एमपीज ने राष्ट्रपति को एक एप्लीकेशन सौंपी है कि जो तमिलनाडु के गवर्नर हैं उनको हटा लिया जाए। He has become, he is not acting as per the constitutional role of a governor. Issue ये है कि गुड नंबर ऑफ इश्यूज में मेन इशू ये है कि तमिलनाडु असेंबली ने फरवरी में एक नीट एग्जेम्पशन बिल पास किया था, जो मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए नीट परीक्षा होती है। तमिलनाडु ने बोला है कि वो सीबीएसई सिलेबस ओरिएंटेड है, एलीट क्लास ओरिएंटेड है, कोचिंग ओरिएंटेड है, उससे तमिलनाडु के बच्चों का नुकसान हो रहा है। हम ये कहते हैं हमारा ट्वेल्थ क्लास का जो सिस्टम है वो बिल्कुल सही है और उसके आधार पर मेडिकल कॉलेजेस में हम एडमिशन दिया करेंगे। इसलिए तमिलनाडु को नीट एग्जाम, तमिलनाडु में जो मेडिकल कॉलेजेस हैं, बीडीएस कॉलेजेस हैं, डेंटल कॉलेजेस हैं, उनको नीट के स्कोर से मुक्त किया जाए और ट्वेल्थ के बेसिस, मार्क्स के बेसिस पे हम एडमिशन देंगे। उन्होंने ये असेंबली का कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार है कि ऐसे बिल पास कर सकती है, गवर्नर को उसे डिटो करना होता है। गवर्नर ने उसे बहुत दिन तक अपने पास रखे रहे, फिर तमिलनाडु को सरकार को वापस भेज दिया कि इस पर रिकंसिडरेशन किया जाए, जो गवर्नर का अधिकार संविधान में होता है। फिर उसको पास किया गया स्पेशल सेशन में तमिलनाडु असेंबली द्वारा, उसके बाद भेजा गया। अल्टीमेटली गवर्नर के पास ये भी पावर है कि वो किसी भी बिल को जो उनको लगता है कि संविधान की अवहेलना करेगा वो राष्ट्रपति को रेफर कर सकते हैं। अल्टीमेटली वो बिल राष्ट्रपति को रेफर कर दिया गया कि नीट्स एग्जेम्पशन दे दिया जाए। तमिलनाडु का ये कहना है कि ये जो सीबीएसई ओरिएंटेड एग्जाम है और जो एलिट कोचिंग बेस्ड हो गया है, जिससे जो गवर्नमेंट कॉलेजेस के बच्चे हैं उन वो सफ़र करते हैं, उनका इंसिडेंस बहुत कम हो गया है मेडिकल कॉलेजेस में। तो वो social justice point of view से उसको उन्होंने आधार बनाया है और कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट है तो गवर्नमेंट को पूरा अधिकार है कि वो पॉलिसी मेकिंग कर सकती है। और उन्होंने इसका हवाला भी दिया है कि एक राजन, जस्टिस राजन कमेटी हमने बनाई थी, जस्टिस राजन कमेटी के बेस पर हमने ये बिल पास किया है। तमिलनाडु में एक स्टेट कमेटी बनी थी, जस्टिस राजन कमेटी, उसके बेस पे हमने बिल पास किया है, इसलिए इसको, इसमें बिल में कोई खामियां नहीं है। दूसरा उन्होंने ये भी हवाला दिया है कि जो गवर्नर हैं वो कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स देते, देते रहते हैं जो तमिलनाडु की जो हेरिटेज है उसके अगेंस्ट हैं। सेज तिरुवल्लुवार की तिरुकुराल को लेकर कंट्रोवर्सी की बात होने लगती है, या और कुछ भी जो सनातन धर्म को लेके कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स हैं जिससे उनका ये लॉजिक है कहना कि ये समाज में एक वेज, एक गैप, एक कंफ्लिक्ट पैदा करने की बात करते हैं, जो कि गवर्नर का रोल नहीं होता है। तो उसको लेके यहाँ पर ये इशू आई है कि गवर्नर को हटा लिया जाए। आप अखबार में देख ही रहे हैं, चाहे वो तमिलनाडु के गवर्नर हो उनको लेके सरकार के साथ प्रॉब्लम, या केरल में जो गवर्नर है उनका केरल सरकार के साथ प्रॉब्लम है, चांसलर्स को लेके, अपॉइंटमेंट को लेके, और ऐसे ही पहले वेस्ट बंगाल में था जो आज के उपराष्ट्रपति हैं उनका रोल। तो ये देखा गया है over the years also and in the last few years also, governors का जो ऑफिस है it has always been political, but इन दिनों कुछ जो एक्सप्रेसली पॉलिटिकल ज्यादा हो गया है and governors are entering that domain which is definitely not the domain of governors. They have a very very respectable position in the constitution and governors are crossing the line which is not intended for them in the constitution. तो ये इशू आ जाती है। तो ये कन्फ्रंटेशन देखा गया है कि they had become more political rather than being constitutional. तो ये उस इशू के बारे में है, गवर्नर को बुला लिया जाए। तीसरा जो है ये आर्टिकल, आर्टिकल में इस पूरे कॉलम में कुछ भी खास बात नहीं है। ये कॉलमिस्ट ने बोला है कि पुलिस रिफॉर्म्स पे काम करना चाहिए, पुलिस रिफॉर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं और जो सेंटर स्टेट के बीच में पुलिस को लेके प्रॉब्लम है वो खत्म होनी चाहिए और नए नए जो स्कीम्स वगैरह हैं, नई नई जो स्कीम्स, नए जो मेथड्स हैं उन पे काम होना चाहिए। उसमें बोला गया, चाहे वो रिबेरो कमीशन हो या मालीमैथ कमेटी की रिकमेंडेशन हो या प्रकाश सिंह केस हो। इस पूरे आर्टिकल में कुछ भी खास बात नहीं है। आप पढ़ेंगे इसे कॉलम को तो आपको लगेगा कुछ भी इसमें खास नहीं है। इस पूरे पूरे आर्टिकल में ये लग रहा है आपको बहुत यूजफुल आर्टिकल है, बट इसके जिस्ट में आपको बता रहा हूं कि सेंटर स्टेट को मिलकर पुलिसिंग इंप्रूव करनी चाहिए। Policing should not become the bone of contention between centre and states. और जितनी रिकमेंडेशंस हैं पुरानी आई हैं, जिसमें प्रकाश सिंह केस 2006 का बहुत इंपॉर्टेंट है और मॉडर्न पुलिस होनी चाहिए, जो पुलिस इंडियन पुलिस एक्ट 1861 है वो खत्म होना चाहिए, नए एक्ट बनने चाहिए। और वैसे भी पुलिस स्टेट सब्जेक्ट हुआ करता है तो पुलिसिंग इंप्रूव होनी चाहिए, मॉडर्नाइजेशन होनी चाहिए, पुलिस की सोशल सेंसिटिविटी होनी चाहिए, उस बारे में बात हो रही है। So this is all about the editorial of Hindu this particular day. Thanks a lot for watching this video. Thank you very much.